नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लगता है rahul gandhi अपना मानसिक संतुलन खो बैठे हैं, तभी तो वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए अपशब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। rahul gandhi ने पीएम मोदी को पहले पनौती बताया, फिर जेब कतरा बता डाला, पर rahul gandhi को इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल करना भारी पड़ता नजर आ रहा है। बात चुनाव आयोग तक पहुंच गई है, तो वहीं दिल्ली हाईकोर्ट से भी आज rahul gandhi को बड़ा झटका लगा है। दरअसल दिल्ली के शमशान घाट में बलात्कार और हत्या की शिकार हुई 9 वर्षीय दलित लड़की की पहचान उजागर करने के लिए rahul gandhi के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मांग की गई है। आज इस मामले में दिल्ली हाईकोर्ट में सुनवाई भी हुई। हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस को याचिका पर रिपोर्ट दाखिल करने का निर्देश दिया है। तो अपने ही जाल में फंस रहे rahul gandhi की बढ़ती मुसीबतों पर आज चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
पहले पनौती फिर जेब कतरा कहना, क्या हो गया है rahul gandhi को?
rahul gandhi फ्रस्ट्रेट हो गए हैं और शायद ऐसा लगता है कि rahul gandhi के पूर्वज जो थे पहले, ये जो सब लोगों ने कांग्रेस का मिलजुल कर संविधान बनाया, संवैधानिक संस्थानें बनाई और इन सबको तोड़ने के लिए जो कानून है उसको तोड़ मरोड़ कर कैसे पेश किया जाएगा, इसके लिए उपाय बना के रखे, ताकि वो जानते थे कि हमारी अगली पीढ़ियां जो होगी वो बदतमीज होगी, हमारी अगली पीढ़ियों के पास ऐसे ही काम होंगे जिससे विचारधारा नहीं बल्कि खुद का फ्रस्ट्रेशन उजागर करने का तरीका हो। rahul gandhi उसी पीढ़ी में से एक हैं जिन्हें लगता है कि अब मुद्दे काम नहीं आ रहे, जितने मुद्दे उठाए सब के सब धाराशायी हो गए, अडानी अडानी करता हुआ थक गए। उसके बाद बेरोजगारी का मुद्दा उठाया, बढ़ती बेरोजगारी की बात बार-बार हर मंच पर किया, तो 2014 में, 2019 में और जितने भी राज्यों में चुनाव हुए हर जगह पर। उसके बाद एक बड़ा मुद्दा, महिलाओं को कुछ देंगे, फिर दलितों के लिए अधिकार होना चाहिए, जिसकी जितनी हिस्सेदारी है उसको उसके अधिकार उसी के अनुसार होना चाहिए। ये सारे मुद्दे जो हैं rahul gandhi के, वो कहीं टिक नहीं पाए क्योंकि इनके पास कोई विचार नहीं है, डेवलपमेंट के लिए कोई ब्लूप्रिंट नहीं है। और सब लोगों को पता है कि कांग्रेस पिछले जो 70 सालों में सबसे ज्यादा समय तक सरकार में रही है, इसने देश का बेड़ा गर्क किया है। और अब 2014 के बाद से और 2014 के पहले के इस देश की स्थितियों, मजबूतियों को समझते हैं लोग, तो अब फ्रस्ट्रेशन में क्या करेंगे?
बिल्कुल आपने सही कहा कि rahul gandhi का ये फ्रस्ट्रेशन ही है जो बाहर निकल के आ रहा है, लेकिन अब बात तो चुनाव आयोग तक पहुंच गई है, rahul gandhi को नोटिस भी जारी किया गया है, अब आगे क्या होगा?
देखिए, इस नोटिस से कुछ नहीं होगा। जैसा हमने लोगों ने अभी चर्चा की कि कांग्रेस ने क्या किया, संविधान बनाया, कानून बनाए, आईपीसी, सीआरपीसी, लेकिन उसके बैकअप के लिए एक वकीलों को कई हथियार मुहैया करा दिए। यही कारण है कि आज कांग्रेस के कई नेता परेशान हैं कि जो भारतीय न्याय संहिता बन रही है इसमें कुछ फेरबदल किए जा रहे हैं, आईपीसी सीआरपीसी के कई प्रावधानों को चेंज किया जा रहा है, उससे तो हमारी परेशानी बढ़ने वाली है, इसलिए उसका विरोध किया जा रहा है। जब कमेटी में बातचीत चल रही थी तो ये कांग्रेस के नेता इसका विरोध कर रहे थे कि ये परिवर्तन नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने जितने संवैधानिक संस्थानें बनाई है उसमें ये तरीका अपनाया कि अगर हम कुछ गलतियां करते हैं तो हमारे लिए क्या व्यवस्था होगी इससे बाहर आने की। और ये जो महंगे महंगे वकीलों की फौज खड़ी करके कांग्रेस रखती है, इसलिए रखती है। चुनाव आयोग ने नोटिस जारी कर दिया। अब नोटिस के बाद ये जवाब देंगे, कारण बताओ नोटिस है कि आपने ऐसा क्यों कहा। अब कारण बताओ नोटिस का जवाब तैयार करने के लिए अभिषेक मनु सिंघवी बैठे हैं पहले से, वो जवाब देंगे कि देखिए चुनावी मंच था, चुनावी मंच से rahul gandhi बोल रहे थे और जो क्रिकेट देखने गए थे, फाइनल देखने गए थे लोग, उसमें से कई लोग हैं ऐसे जिसके बारे में rahul gandhi कह सकते हैं। rahul gandhi ने नाम लेकर तो कहा नहीं, तो panauti शब्द का इस्तेमाल किया, इंडिकेशन तो पीएम मोदी थे, लेकिन इन्होंने इनडायरेक्ट तरीके से बचने का रास्ता निकाल लिया। इसी तरीके से जेब कतरे की बात है, वो जो चुनावी रैलियों में बोल रहे हैं उसका जो ये नोटिस का जवाब देंगे, वो बताएंगे कि ये जो अडानी के पैसे की बात कर रहे थे कि आप अपना पैसा देते हो और जेब कतरा है जो दूसरे को दे देता है, जेब आपका काट लेता है। अब ये सरकार के ऊपर तंज है, पीएम मोदी को जेब कतरा कहा जा रहा है, लेकिन इन लोगों ने स्मार्ट तरीका जो पहले से अपनाया है, ये जो सेटिंग गैंग है इनके पास, जो हर जगह चुनाव आयोग हो या फिर सुप्रीम कोर्ट हो, हर जगह इसका तोड़ निकालने के लिए तरीके बनाए हुए हैं, वो तरीकों का इस्तेमाल करेगा और इसलिए चुनाव आयोग में थोड़ी परेशानी होगी, लेकिन बड़ी परेशानी नहीं होगी। ये rahul gandhi के लिए बड़ी राहत ही मिलने वाली।
तो क्या दिल्ली हाईकोर्ट में जवाब दे पाएंगे? क्योंकि रेप पीड़िता की पहचान को उजागर करने को लेकर आज जो सुनवाई हुई है वो कितनी बड़ी मुसीबत है rahul gandhi के लिए?
देखिए, ये बड़ी मुसीबत है। चुनाव आयोग वाला मामला है, वो कितने लोगों को, भारतीय जनता पार्टी के कुछ लोगों को भी नोटिस जारी की गई है, अरविंद केजरीवाल को नोटिस जारी की गई है। अरविंद केजरीवाल के कहने पर भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली के अध्यक्ष को भी, वीरेंद्र सचदेवा को भी नोटिस जारी की गई है। लेकिन अगर दिल्ली हाई कोर्ट ने जो बात कही है दिल्ली पुलिस को 10 दिन के अंदर रिपोर्ट दो, क्योंकि ये सामान्य मामला नहीं है, ये तो ऐसा मामला है जिसमें दो साल तक की सजा होती है और दो साल की सजा से जहां आता है नाम दो साल की, rahul gandhi डरने लगते हैं, क्योंकि पिछली बार भी दो साल की ही सजा मिली थी। ये जो मोदी सर ने मामले में दो साल की सजा हुई, सांसदी चली गई, घर बार छिन गया, तो कांग्रेस चिल्ला रही थी कि ये मैक्सिमम पनिशमेंट कैसे rahul gandhi को दे दिया गया, मानहानि की सजा तो छह महीने भी हो सकती थी, लेकिन इसमें भी वही दो साल है कि अगर आपने रेप पीड़िता, और उसमें भी ये नाबालिग है, जो नौ साल की बच्ची थी जिसका रेप हुआ था और उसमें दिल्ली पुलिस की कार्रवाई भी हुई थी, इन्होंने क्या किया, उस नौ साल की बच्ची के रेप के बाद उसका राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश की, जो हाई कोर्ट में जिरह के दौरान कहा गया कि ये पूरी तरीके से राजनीतिक फायदा उठाने के लिए किसी परिवार को बदनाम कर दिया। rahul gandhi ने क्या किया, यह अगस्त 2021 की बात है, जब रेप हुआ, पूरे दिल्ली में हंगामा चल रहा था, दिल्ली पुलिस एक्टिव मोड में थी, गिरफ्तारियां हो रही थी, नांगला गांव की घटना है ये। लेकिन उस समय पहला इन्होंने क्या किया, ये दलित और पुजारी की बात उठा दी कि दलितों के साथ अन्याय हो रहा है, दिल्ली पुलिस क्या कर रही है।
पीड़िता के परिवार से भी मिलने पहुंचे।
फिर उसके बाद पीड़िता से के परिवार से मिलने गए। जब पीड़िता के परिवार के साथ गए तो वहां पर सेल्फी लेने की क्या जरूरत थी, फोटो लेने की क्या जरूरत थी? क्या rahul gandhi के ये जो सलाहकार हैं, जो panauti जैसे शब्द पीएम मोदी के गढ़ते हैं, जो जेबकतरा बताते हैं कि ये शब्दों का वहां पर उपयोग करो मंच पे, उनको ये अकल नहीं थी कि ये एक अपराध है रेप पीड़िता के परिवार का, उसके निवास स्थान का, अगर वो पढ़ाई करती है उसके स्कूल का, या फिर किसी भी तरीके से उसके रिलेटिव से भी जोड़कर उसका, उसकी पहचान आप उजागर नहीं कर सकते। इसके लिए कई अखबारों को नोटिस जारी की जा चुकी है, पहले टीवी चैनल को नोटिस जारी की जा चुकी है, करोड़ों का जुर्माना भरना पड़ा है, क्योंकि वो एक व्यक्ति नहीं था, संस्था थी, करोड़ों का जुर्माना भरना पड़ा। लेकिन फिर भी आपको अकल नहीं आई, राजनीति में इतने अंधे हो गए हो कि आपने उस परिवार की पहचान उजागर कर दी। अब उसके बाद कार्रवाई शुरू हुई। एक एक्टिविस्ट हैं और मकरंद सुरेश महादलेकर, उन्होंने एक याचिका दायर की दिल्ली पुलिस के, दिल्ली पुलिस के पास, दिल्ली हाई कोर्ट में, और दिल्ली हाई कोर्ट से मांग की कि देखिए ये इसने क्या किया है, इसके आधार पर इनको सजा मिलनी चाहिए, दिल्ली पुलिस को निर्देश दीजिए एफआईआर दर्ज करें इनके खिलाफ। उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने एनसीपीसीआर के पास भी एक नोटिस भेजी। एनसीपीसीआर ने तुरंत एक्शन लिया। एक अगस्त को इन्होंने जो वो फोटो डाला था 4 अगस्त को एनसीपीसीआर ने Twitter को, जो उस समय Twitter नाम था, अभी तो एक्स हो गया है, Twitter को एक नोटिस जारी किया। Twitter में इनकी क्या सेटिंग है, और ये जो बार बार कहते हैं सोशल मीडिया सोशल मीडिया, ये पूरा गोदी मीडिया की बात करने वाले लोग, Twitter ने क्या किया, इसने कुछ समय के लिए rahul gandhi का जो Twitter हैंडल था सस्पेंड कर दिया। अब उस पर भी कांग्रेस बौखलाई, ये तो मोदी सरकार है जो Twitter से सेटिंग की हुई है, rahul gandhi का Twitter हैंडल सस्पेंड कर दिया गया। लेकिन उसके तुरंत बाद Twitter हैंडल तो एक्टिव हो गया, और वो किया क्या कि वहां से पोस्ट हटाए और पोस्ट भी हटाए, रिमूव किया, तो केवल भारत के लिए। ये ग्लोबलाइजेशन है, सोशल मीडिया हिंदुस्तान की अलग और अमेरिका के अलग नहीं है। अमेरिका में भी भारतीय रहते हैं, ब्रिटेन में भी रहते हैं, वो भी rahul gandhi के पोस्ट को फॉलो करते हैं, लाइक करते हैं। वो वहां से वो फोटो निकाल के व्हाट्सएप ग्रुप में भी सर्कुलेट करते हैं। तो ये जो तरीके थे Twitter के, वो उसका भी वकील हाई कोर्ट में पेश हुआ और उसने अपनी सफाई दी कि हमने ऐसा ऐसा किया, ऐसे कार्रवाई की rahul gandhi के खिलाफ, लेकिन उसके खिलाफ भी जुर्माना का मामला बनता है। और जो याचिकाकर्ता के तरफ से वकील थे उन्होंने कहा Twitter ने चालाकी की है, इसलिए इसके ऊपर जुर्माना लगना चाहिए। Twitter ने rahul gandhi को बचाने की कोशिश की, सस्पेंड किया अकाउंट, फिर से रिस्टोर कर दिया, फिर इसके जो फोटो हटाए वो सिर्फ हिंदुस्तान के लिए हटाए, विदेशों में सब जगह दिख रहा था। तो ये तो इसने भारतीय कानून का उल्लंघन किया है, इसको भी सजा मिलनी चाहिए। मतलब Twitter पर बड़ा जुर्माना लगेगा। लेकिन दूसरी तरफ rahul gandhi है, rahul gandhi के लिए जज साहब ने कहा, दिल्ली पुलिस को भी फटकार लगाई कि तुम ये राजनीति राजनीति मत खेलो कि एक बड़े नेता हैं तो उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करने के लिए दो दो साल का समय निकालेंगे। अगर एफआईआर दर्ज करना है, स्टेटस रिपोर्ट 10 दिन के अंदर दो और उसके बाद हम नोटिस जारी करेंगे rahul gandhi को। अब तक Twitter को नोटिस जारी हुआ था, rahul gandhi को नोटिस जारी होगा। 10 दिन का समय है, दिल्ली पुलिस 10 दिन के अंदर वो रिपोर्ट दायर करेगी हाई कोर्ट में और उसके बाद सुनवाई होगी। और ये तो एक बड़ा अपराध है। इस अपराध में आप ये नहीं कह सकते मोदी सरकार के लोगों ने कर दिया, आपने गलत किया है। लोग भी आपके साथ नहीं हो सकते, कांग्रेस के लोग भी गालियां देते हैं कि कैसी बेवकूफी कर लेते हो। लेकिन अब rahul gandhi इस रेप कांड में जो फंसे हैं उसके बाद तो बचना मुश्किल लग रहा है, समय लग सकता है। 10 दिन के बाद एफआईआर दर्ज होगा, रिपोर्ट आएगी, सुनवाई होगी, rahul gandhi माफी मांगते रहेंगे, लेकिन जो 3676 ए बी सी जे ये सारे मामले इनके ऊपर बन रहे हैं, उसमें 2 साल की सजा और जुर्माना है, तो 2 साल की सजा होनी है, चाहे 6 महीना लगे, 1 साल लगे या 2 साल लगे।
मतलब rahul gandhi के लिए पनौती खुद rahul gandhi की हरकतें हैं।
बिल्कुल।
बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो rahul gandhi एक बार फिर से मुसीबतों में फंसते नजर आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ rahul gandhi के जेब कतरे और पनौती वाले तंज के खिलाफ चुनाव आयोग का रुख किया है। चुनाव आयोग ने rahul gandhi को नोटिस भी जारी कर दिया है, तो बड़े एक्शन की तैयारी में है चुनाव आयोग। तो वहीं पीड़िता की पहचान उजागर करने को लेकर हाईकोर्ट भी बड़े एक्शन में है। rahul gandhi अब अपनी हरकतों की वजह से ही चारों तरफ से फंसते नजर आ रहे हैं। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV। नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।